y plus n की पार का फ़ूम, x plus y की पार, np. n-c0 into x plus, जो first term होता है, उसकी पार होती है n, पहरी term टीक है, नेक्स तर्म क्या होती है nc1 into जो पहली term होती है x प्लस पहली term जो होती है उसकी पार तो जाती है अपस n-1 और जो second variable होता उसकी पार जाती है 1 and so on अब अगर मैं first term देखें तो x प्लस y की पार n तो अगर मैं x प्लस y की पार n कर रहा हूं तो इसका मतलब यहाँ पे किती terms आएंगी इसमें आएंगी n प्लस 1 terms ठीक है second है इसमें किती terms आएंगी हमारे पास इसमें आएंगी हमारे पास n terms अगर मैं इसे expand करूँगा तो इसमें किती terms आएंगी में पास n terms correct similarity अगर हम बात करेंगे इससे अगली टर्म की तो उसमें आएगी हमारे पास एक टर्म कम ठीक है and so on and minus 1 and so on up to last में में जो टर्म आएगी वो टर्म आएगी 1 उसमें number of terms आएगी 1 क्योंकि यह आपर क्या लिखा हुआ है nc0 into this x plus y की पार n plus nc1 into x plus y की पार n minus 1 into z की पार 1 ठीक and so on तो अगर मैं यहापर देखूँ तो 1 plus 2 plus 3 plus 4 up to n minus 1 n n plus 1 तो यह पता है 1, 2, 3, 4 up to n उसका formula क्या होता है n into n plus 1 upon 2 पर यह हमारे पार जो series आ रही है terms यहापर एक term आ रही है, यहापर 2 terms आ रही है 3 terms आ रही है, 4 terms आ रही है तो यह क्या हो जाएगा, formula हम इसको आगे बढ़ा जाते है instead of n हम क्या ले रहे है n plus 1, तो परही term हो जाएगी n into n plus 1 that means यहापर हो जाएगा n plus 2 upon 2 च्योंकि यह formula किसके लिए up to n plus 1 terms के लिए है, ठीक है तो आप to n plus 1 terms के लिए हो जाएगा जैसा n के लिए था, वैसे हमारा n plus 1 terms के लिए हो जाएगा तो इसे हम treat करें capital n की तरह तो यह हो गया n into n plus 1 capital n plus 1, that is equal to n plus 2 upon 2 तो इतनी terms आ जाएगे, हम आप रहे थे expansion में ठीक है तो यह result हमें याद आखना है, यह result बड़ा important है और यह result हम कई जगे पर use करेंगे fine ओके, तो result को यहाँ देख लेते हैं यहाँ लिखा हुआ है total number of terms in the expansion of x minus y plus 2z की power n is 45 तो value of n is, n की value हमसे पूछा हुआ है तो हमें पता है कि अगर such expansion हो उसमें number of terms कितनी होती है तो अभी हमने देखा उपर number of terms कितनी होती है n plus 1 into n plus 2 upon 2 और यह हमें दे रखा है 45 कितना दे रखा है? 45 तो यहाँ ते यह हो गया n plus 1 into n plus 2 is equal to cross multiply कर दिया, तो यह आगया 90 अब हम इससे solve ना करके हम यह देख लें यहाँ पर कि क्या right hand side में 2 consecutive terms बन रही है, yes बन रही है 9 into 10 is equal to 90 तो यहाँ पर हमने थे compare कर दिया n plus 1 into n plus 2 से ठीक है? तो n की value क्या आगई? 8 n की value क्या आगई? 8, अगर n की value 8 होगी तो यह suffice कर रहा है इसका मतलब the value of n is equal to 8 the value of n is equal to 8, simple ठीक है? चलिए एक और simple question देख लेते है coefficient of rth and r plus 4th term in the expansion of 1 plus 60 power 20 is equal यह equal दे रखा है ठीक है? यह जो coefficient है वो दे रखा है equal तो r की value क्या होगी? तो ultimately हमें यह दे रखा है कि अगर हम देखें इसमें rth term क्या होगी? राइट? तो यह तो हो जाएगा 20cr-1 च्योंकि r plus 1 तर्म में तो नीचे r आता है तो अगर यह r है तो r-1 आ जाएगा तो 20cr-1 तो यह coefficient तो हो गया हमारे पास? किसका? rth term का और r plus 4th term का expansion कितना होगा? term का coefficient क्या होगा? 20cr-3 तो हमें रखा है यह दोनों equal है ठीक है? तो यह दोनों equal है तो हमें पता है कि अगर ncr is equal to अगर ऐसे कुछ लिखा हुआ है ncx is equal to ncy तो इसका meaning है x plus y is equal to n या x is equal to y तो हम देख रहे हैं x is equal to y तो है नहीं यहाँ पे तो इसका मतलब this plus this is equal to 20 ठीक है? तो इसका मतलब r minus 1 plus r plus 3 is equal to 20 तो यह आगे 2r plus 2 is equal to 20 तो 2r is equal to 18 तो r की value आगे 9 तो यहाँ पे एक option है 9 तो हमारा answer आगे 9 झारे कुरक्ष